Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि और मॉर्निंग से vlog मैंने स्टार्ट किया है। तो ये सात बजे का नज़ारा कुछ इस तरीके से है। सनराइज़ हल्का हल्का स्टार्ट हो गया, मतलब सूरज देवता दिखने लग गए हैं, बट अभी प्रॉपर नहीं दिख रहे हैं। और इतना सुंदर लग रहा था, जैसे लग रहा था पूरा आकाश और उसमें एक लाल सी बिंदी लगा रखी है, बहुत अच्छा लग रहा था। उतना ब्यूटीफुल तो कैप्चर नहीं हुआ है, बट फिर भी मैंने कैप्चर करने की कोशिश की है। तो मौसम बहुत अच्छा हो गया है, साढ़े सात तक प्रॉपर सनराइज़ हो जाएगा और फॉग भी हट जाएगा काफ़ी हद तक। और आरव का तो मैंने टिफ़िन बना दिया था, उसको तैयार कर रही थी। और अब मैंने यहाँ पर साइड बाय साइड अपने Husband के लिए टिफ़िन जो Lunch Box पैक करूँगी उसकी भी तैयारी करने लग गई हूँ। तो उनके लिए मैं बना रही हूँ यहाँ पर बकवीट का पुलाव। मेरे Husband के लिए मैंने डाइट प्लान बनाया हुआ है और उसी के अकॉर्डिंग मैं उनके लिए डिफरेंट मील्स बनाती हूँ, सो that कि उनका वेट लॉस जो है वो बहुत अच्छे से हो जाए, हेल्दी वे में हो जाए और प्रॉपर न्यूट्रिशन भी मिल जाए।
वीट जो है वो रेडी हो गई है ऑलमोस्ट। स्टैंडिंग टाइम मैंने दिया हुआ है, अभी निकालूंगी। और दूध गर्म हो गया, चाय मैंने अपने लिए चढ़ा दी है, सिर्फ अकेले पीनी है तो अब मेरा सारा काम हो गया है तो चढ़ा दूंगी। जब तक चाय चढ़ छन के आएगी तब तक यश होपफुली उठ जाएगा। अभी वैसे साढ़े आठ बज रहे हैं, साढ़े आठ से पाँच मिनट कम ही है। और मैंने अपने लिए सेकी है ये ब्रेड, एक ब्रेड मैं इसमें से यश को भी दूंगी पीनट बटर लगा करके, क्योंकि मेरा चाय और ब्रेड खाने का मन कर रहा है, ये कारण है। आरव को मैंने चीज़ सैंडविच दिया था और मेरा चीज़ खाने का नहीं है, सिर्फ चाय और थोड़ी आ, मतलब मीठी चाय और ब्रेड ऐसे खाने का मन कर रहा है। तबीयत आज मेरी ठीक नहीं है, इस वजह से थोड़ा मीठा जैसा खाने का मन हो रहा है। तो ये टिफ़िन की तैयारी चल रही है। एक ऑरेंज है, इसमें मैंने एक एप्पल काट के रख दिया है और आज बहुत छोटा सा खीरा मैंने रखा है और इसमें अभी थोड़ी सी अदरक भी रखूँगी। फाइनल जब रख लूँगी टिफ़िन तब फिर आपको दिखाऊंगी। और इसमें इन दोनों में थोड़ा थोड़ा बकवीट जाएगा। तो ये छोटी बोल्स आप देख सकते हो, तो आधा बोल आधा बोल दोनों में रख रख के मैं देती हूँ, क्योंकि फिर ओवरफ्लो होता है ना तो थोड़ा कैरी करने में डिफ़िकल्टी होती है और ज़्यादा खाना भी नहीं है तो दोनों में थोड़ा थोड़ा डाल देती हूँ। तो ये टिफ़िन की तैयारी हो गई है। और मैं आपको ये चीज़ दिखाना ही भूल गई, अभी तक मैंने शायद डिस्कस ही नहीं किया है कि ये मिली है मेरे न्यू फ्रिज से। तो ये हमारा नया फ्रिज है। मैंने कम्युनिटी पे तो पोस्ट किया था बट मुझे याद ही नहीं रहा कि मैंने आप लोगों को दिखाया ही नहीं है। तो ये इस तरीके का सेटअप है। इसका एम्प्टी हॉल तो मैं एम्प्टी फ्रिज टूर जो है ना वो तो मैंने शूट किया है बट अभी तक डाली ही नहीं, मैं भूल ही गई थी फ्रिज के बारे में सब कुछ। तो ये थोड़ा बड़ा साइज़ का है, अगर आपको इसका रिव्यू देखना हो तो मुझे बताना, या इसका टूर वगैरह देखना हो तो फिर मुझे बताना। तो ये कुछ अंदर से इस तरह से है और ऊपर से कुछ इस तरीके से है।
तो आप मुझे बताना, फिर मैं आप लोगों के साथ में बाद में हॉल सॉरी इसका टूर वगैरह शेयर कर दूँगी, रिव्यू अगर चाहिए तो वो भी मैं शेयर कर दूँगी। और मैंने क्यों चेंज किया वो भी मैं बता दूँगी। मेरा पुराना फ्रिज वैसे एकदम बढ़िया चल रहा था, कुछ उसमें कोई भी मतलब एक एक तिनका भी उसमें कुछ ख़राब ही नहीं थी, बट फिर भी मैंने चेंज किया। क्यों किया, क्या है, वो सब मैं आपको बाद में बताऊँगी। चलो अभी मैं पहले चाय वाय देख लेती हूँ, टिफ़िन पैक करती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि अभी चाय मैंने निकाली भी नहीं है और यहाँ पर ये बच्चा आ गया है उठ के, है ना ईशु? गुड मॉर्निंग। ओ चलो मैं इसे देखती हूँ, फिर थोड़ी देर बाद टिफ़िन पैक करने का मौका पड़ेगा।
तो अब टाइम आ गया था कि मैं फटाफट टिफ़िन जो है वो पैक कर दूँ। अभी वैसे तो आधा घंटे का टाइम था, मैं आराम से कर सकती थी, लेकिन फिर क्या है ना कि बाद में यश का मूड ख़राब हो जाए और फिर लास्ट में पैनिक हो, हड़बड़ मचे, उससे बेहतर है कि जब टाइम है तो करके फिर आराम से बैठो। तो मैंने एक डब्बा तो पहले ही पैक कर दिया, निकाल लिया था और एक डब्बा अभी फटाफट निकाल दूँगी और सब कुछ पैक कर दूँगी, उसके बाद बैठूँगी। तो फिर चाय बना ही ली है मैंने, तो चाय भी मेरी ठंडी हो रही है, पर दोबारा गर्म करूँगी। पहले मैं टिफ़िन अपना निकाल लगा लेती हूँ।
तो दोस्तों ये Husband का टिफ़िन मैंने रेडी कर दिया है। इसके अंदर दोनों में मैंने रख दिया है बकवीट का पुलाव बोलो, खिचड़ी बोलो। फिर सैलेड में एक खीरा है और अदरक है, इसमें नींबू डाल के बनाया गया है अदरक, और ये एक ऑरेंज और एक ये एप्पल। हाँ हाँ हो गए। हम्म बकवीट का पुलाव। आप ऊपर थे क्या?
तो अब मैं टिफ़िन पैक करने के बाद मैंने एक तरफ दूध भी रख दिया गर्म होने के लिए। तो यश को मैं मॉर्निंग में ही आजकल उठता है वो, तो फिर मैं उसको थोड़ा सा दूध देती हूँ पीने के लिए बॉटल से ही, क्योंकि बीच में मैंने आपको बताया था ना वो दूध पीना उसने बंद कर दिया था आफ्टर दिवाली। तो अब मैं धीरे धीरे उसको रूटीन में ला रही हूँ। तो बॉटल से अब वो उसको मैं देती हूँ और साथ में थोड़ा सा मैं टीवी ऑन करती हूँ। चक्कर क्या है कि वो टीवी भी ना आ, सारी चीज़ें ऐसे नहीं देखते कि टीवी चला दिया तो वो देखने लग जाए। एक स्पेसिफिक कार्टून है, अगर वो चलता है तभी वो देखता है, ऐसा है। तो मैं सुबह क्या करती हूँ, उसको दूध की बॉटल देती हूँ और वो टीवी उसको ऑन कर देती हूँ, क्योंकि सुबह ना बच्चे बहुत इरिटेटेड रहते हैं। बच्चे क्या सभी लोग जो भी सुबह उठते हैं तो एकदम से हैप्पी हैप्पी नहीं रहते हैं, थोड़ा सा उनको कंफर्ट करना पड़ता है। तो उस टाइम पर अगर आप जब सब बच्चे मतलब बच्चे उठे और आप थोड़ी देर उनको टीवी दिखा दो, दस पंद्रह मिनट आधा घंटा, तो क्या होता है वो फिर नॉर्मल हो जाते हैं, फिर वो आपकी बात सुनते हैं और समझते हैं। अभी इस टाइम पर तो यश को कुछ समझ नहीं आता है। यश क्या मतलब कोई भी बच्चा होता है तो उनको सुबह सुबह जब वो उठते हैं ना तो उनको चाहिए कि आप उनके साथ उनको गोद में लेके बैठे रहो आधे घंटे एटलीस्ट, उनको कंफर्ट दो, उसके बाद फिर वो अपनी बदमाशी शुरू करें। तो बस इसी वजह से मैंने इसको गोदी में लिया हुआ था और अब मैंने उसका टीवी ये चला दिया। यही वाला ये एक कार्टून है जो वो देखता है और यहाँ पर आराम से मैंने उसको बोला कि दूध पी ले भाई। तो बहुत दूध पीने में नाटक तो करता है, लेकिन यह है कि अब पी रहा है धीरे धीरे। मैंने आधा तो पी लेगा, फिर आधा मैं दौड़ भाग करके पिलाऊँगी। उसके बाद ये सब होने के बाद मैंने उसको, उसने पॉटी वगैरह कर ली थी, फिर मैंने उसको नहलाया। तो इसी तरीके से आजकल सुबह का रूटीन रहता है, वो उठता है साढ़े सात, आठ बजे, उसके बाद थोड़ी देर वो मेरे साथ रहता है, दूध पीता है एंड then फिर पॉटी करता है, फिर वो साढ़े नौ, दस बजे तक नहा धो के एकदम रेडी हो जाता है।
सारे बर्तन डाल दोगे क्या बेटा उसमें?
मैं यहाँ पर आ गई थी मक्खन निकालने के लिए, घी बनाना था आज मुझे, तो मैंने सोचा कि ये काम भी कर लेती हूँ साइड बाय साइड इकट्ठे ही, ताकि फिर उसके बाद किचन जो है वो बर्तन वगैरह साफ़ हो जाएँगे तो क्लीन हो जाएगा।
क्यों डाल दिया वो पानी किसमें पियोगे? सारी चीज़ें आपने उसमें डाल दी तो गंदी बात है बेटा। लेके आओ अपना ब्रेकफास्ट लेके आओ, फिर मैं आपको खिलाऊँ।
तो मैं एक तरफ वो कर रही थी और इसको मैंने पीनट बटर लगा करके सैंडविच बना करके टेबल पे दे दिया था कि आराम से खा लेगा।
आपको खुद से नहीं खाना है तो फिर मैं खिला देती हूँ, है ना? मैं खिलाऊँगी तब आपको अच्छा लगेगा। देखो सब डाल,
लेकिन इसका तो यही है कि इसको खिलाओ तो खाएगा नहीं और तब बोलेगा मैं खुद खाऊंगा, और मैंने खुद इसको खाने को आज दे दिया।
सब कुछ आज सिंक में जाएगा बैठ के
तो यहाँ आके बदमाशी करने में लगा हुआ, सारी चीज़ें उठा उठा करके फेंक रहा है। तो अब मैं आपको शाम को मिल रही हूँ। आरव को मैं स्केटिंग क्लास में ड्रॉप करके आ गई थी, यश को भी लेकर के गई थी और उसके बाद फिर हम घर आ गए, क्योंकि ना ये वहाँ जाके इतनी बदमाशी कर रहा था, बार बार स्केट का जो फील्ड था वहाँ पहुँच जा रहा था, तो फिर वो सही नहीं रहता ना, किसी भी बच्चे से लग करके गिर जाए, डिस्टर्बेंस होता है। तो फिर मैं इसे वापस ले आई थी और ये मखाने मैंने बनाए थे आरव के पापा के लिए, बट इसको डब्बा पसंद आ गया, डब मतलब मखाने पसंद आ गया और ये डब्बा भी पहचान गया, तो बार बार आता है और फिर मुझे बोलता है इस डब्बे में से दे दो मुझे खाने के लिए। मतलब इवन शाम को अभी दो तीन दिन से खा रहा है ना, तो उसकी आदत सी हो गई है, तो शाम को रोज़ मुझे ऐसे धक्का दे दे कर किचन में लाएगा, फिर बोलेगा कि इस डब्बे में से मुझे मखाने दे दो। तो वही मैंने इसे दिए हैं। मखाने वैसे बच्चों के लिए बहुत हेल्दी भी रहते हैं, तो आप भी अपने बच्चों को ज़रूर दें।
क्या चाहिए यशु आपको? क्या चाहिए आपको? चाहिए क्या चीज़? क्या चाहिए? क्या चाहिए आपको? ये चाहिए? वहाँ पे लेके बैठो, कटोरी लेके बैठो, मैं देती हूँ। ये लो पकड़ो, अच्छे से पैर सीधे करके बैठो। हम्म, चलो खा लो, कोई बात नहीं, खा के दिखाओ कैसा है। कैसा है यशु? आओ <laughs> कैसा है? पैर सीधे करो अपने, अच्छे से बैठ के खा लो।